हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रफुल्ल और मैं आप सबका StudyIQ के इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। आज हम लोग एक आर्टिकल डिस्कस करने वाले हैं जो टॉपिक जो है वो करंट न्यूज़ में था कि why spurious liquor can be a deadly. अब स्परियस लीकर ये डेडली क्यों हो सकती है? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि अभी रिसेंटली तमिलनाडु में Hooch Tragedy हुई है जिसमें मोर देन 47 लोगों की जान गई है। इससे पहले बिहार में भी Hooch Tragedy हुई थी। इंडिया में इस तरह की न्यूज़ आती रहती है। तो आज हम लोग समझने वाले हैं कि ये Hooch Tragedy होती क्या है, किन रीज़न के वजह से जो शराब जो है ये जहरीली बन जाती है जिसे पीने के वजह से लोगों की डेथ हो जाती है। अब इस, इस टॉपिक से रिलेटेड ना हमें दोस्तों मेंस में बहुत तरह के अलग-अलग क्वेश्चंस आ सकते हैं। ये, ये टॉपिक अगर जनरली बात करें तो ये सोशो इकोनॉमिक कॉजेज़ पर इस पर ज़्यादा क्वेश्चंस होता है कि कौन से रीज़न है जिसके वजह से लोग इस लीकर को ड्रिंक करते हैं, या जो भी गवर्नमेंट अवेलेबल देसी शराब वगैरह जो है इसके अल-, इनका अवेलेबिलिटी होने के बावजूद भी क्यों लोग देसी शराब ये जहरीली शराब पीते हैं। अब ये जो आंसर आप लिखोगे तो उसमें जो एक साइंटिफिक और टेक्निकल एस्पेक्ट आता है उस पर आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो आप इसका ना टेक्निकल और साइंटिफिक एस्पेक्ट बता पाओगे कि शराब जो है वो जहरीली क्यों बन जाती है। तो चलिए दोस्तों उसको समझते हैं। तो जैसा कि हमारा आज का जो टॉपिक है वो है Hooch Tragedy. तो सबसे पहले समझ लेते हैं कि Hooch Tragedy होती क्या है। तो दोस्तों क्या ये देसी श-, देसी दारू होती है? नहीं दोस्तों, देखिए हमारे पास हमारी कंट्री में शराब का जो डिवीजन है वो विलायती शराब, इंग्लिश दारू और एक देसी दारू वाला भी किया जाता है। देसी दारू गवर्नमेंट सप्लाई करती है ताकि लोग, ताकि लोगों को सस्ते में लीकर अवेलेबल हो सके। इसके बावजूद दोस्तों जो लोकल इंग्रेडिएंट से जो दारू बनाई जाती है, जो इलीगल तरीके से बनाई जाती है, वो ब्लैक मार्केट में सप्लाई की जाती है, जिसकी स्पेशलिटी ये होती है कि वो देसी दारू से भी सस्ती होती है और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि देसी दारू से भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती है। तो लोगों की जो डिमांड होती है ना दोस्तों कि सस्ती दारू चाहिए प्लस स्ट्रांग दारू चाहिए, इसके वजह से ये हूच मार्केट जो है वो बढ़ जाता है, जिसके वजह से कभी-कभी उस मार्केट में जहरीली शराब आ जाती है और इतने सारे लोगों की डेथ हो जाती है। तो आखिर में ये हूच है क्या? ठीक है, तो देखो हूच जो ये वर्ड जो है ना दोस्तों, ये पुअर क्वालिटी के अल्कोहल के लिए रेफर किया जाता है। ये बेसिकली एक अलास्कन ट्राइब थी हुचिनो, इस ट्राइब के नाम पर इसे बनाया गया है। ये ट्राइब, ये लोग जनरली स्ट्रॉन्ग लीकर बनाते थे। ठीक है, अब स्ट्रॉन्ग लीकर मतलब क्या? स्ट्रॉन्ग लीकर मतलब ऐसी लीकर जिसमें ना डायरेक्ट इथेनॉल का कंटेंट जो होगा वो ज़्यादा परसेंट में होगा, ताकि उससे ज़्यादा नशा होगा, उसी को हूच बोला जाता है दोस्तों। अब इसमें एक पॉइंट आप याद रखिएगा, अगर इसको इम्प्रॉपर तरीके से बनाया गया तो उसके वजह से ना पर्सन की डेथ भी हो सकती है। तो इसको बनाने की जो प्रोसीजर है ना वो थोड़ी केयरफुली करनी चाहिए। पर ये जैसे आप जानते हैं कि इसकी जो इसको बनाते हैं तो ये प्रॉपर इंडस्ट्रियल या साइंटिफिक तरीके से नहीं बनाते, जिसके वजह से ये बनाते वक्त शराब जो है जहरीली बन जाती है, जिसको पीने के वजह से लोगों की डेथ भी होती है। उसके साथ ही दोस्तों यहाँ पे और एक प्रॉब्लम जो आता है वो ये है कि हम पता नहीं कर सकते कि वो शराब जो है वो जहरीली है या नहीं है बिना पिए।
ये भी इसका एक प्रॉब्लम है। अब यही हमारी हूच होती है दोस्तों। अब ये जो हूच शराब है ये बनती कैसी है, इसकी जो प्रोसेस है, इसको समझने से पहले हम लोग एक चीज़ समझ लेते हैं कि अल्कोहल कैसे प्रोड्यूस होता है। ये जितना भी लिकर में अल्कोहल यूज़ होता है, ठीक है दोस्तों, लिकर यानी अल्कोहल ही, अल्कोहल ही इंटॉक्सिकेंट होता है शराब में। <coughs> तो ये अल्कोहल बनता कैसे है उसे हम लोग आज समझने वाले हैं। तो अल्कोहल बनाने के दो प्रोसेस होते हैं दोस्तों, एक प्रोसेस होती है फर्मेंटेशन और एक प्रोसेस होती है दोस्तों डिस्टिलेशन। अब जो भी मॉडर्न लिकर पी जाती है, जो इंग्लिश लिकर जो होती है, इसको इंडस्ट्री में प्रोड्यूस करते हैं करके यहाँ पे बहुत सारे सेफ्टी और स्टैंडर्ड्स मेंटेन किए जाते हैं। तो जनरली फर्मेंटेशन प्रोसेस में ये होता है कि ईस्ट, ये जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, ये जितने भी शुगर वाले प्रोडक्ट होते हैं, शुगर वाले प्रोडक्ट यानी कार्बोहाइड्रेट रिच प्रोडक्ट, जिसमें आपको ग्रेन्स भी आ सकते हैं, डिफरेंट टाइप के फ्रूट भी आ सकता है, शुगर केन भी आता है, जिनमें भी कार्बोहाइड्रेट है, उसे जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है ईस्ट, वो उसे फर्मेंटेड करके उसे अल्कोहल में कन्वर्ट कर देता है। यहाँ पे अल्कोहल मतलब इथेनॉल में कन्वर्ट कर देता है। ये जो प्रोसेस होती है दोस्तों, इसी प्रोसेस को फर्मेंटेशन बोलते हैं। अब ये जो प्रोसेस है फर्मेंटेशन की, ये बहुत हज़ारों सालों से ट्रेडिशनली यूज़ की जाती है। किसके मैन्युफैक्चरिंग में? तो दोस्तों बेवरेजेस जैसे कि वाइन है, बियर है, इनके प्रोडक्शन में इसको हम लोग हज़ारों सालों से यूज़ करते आ रहे हैं। अब इस प्रोसेस का ना दोस्तों एक ड्रॉबैक है। इस प्रोसेस का ड्रॉबैक ये है कि जब फर्मेंटेशन प्रोसेस चालू होती है तब इथेनॉल जो प्रोड्यूस होता है तो उसके वजह से ना एक टाइम ऐसा आता है कि उस मिक्सचर में इथेनॉल की क्वांटिटी इतनी ज़्यादा होती है कि जिसमें ईस्ट जो है, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म था, वो सर्वाइव नहीं कर पाता। अब जब ईस्ट की डेथ हो जाती है तो उसके वजह से क्या होता है कि ये बहुत वीक बेवरेज बनाता है, यानी बियर, वाइन, ये जो फर्मेंटेशन मेथड से जो बेवरेजेस बनाए जाते हैं ना दोस्तों, इनमें ना मैक्सिमम 14 से 18% ही अल्कोहल हो सकता है। अगर आपको इससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग वाला अगर अल्कोहल चाहिए, इससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग वाली लिकर चाहिए, तो उसके लिए आपको इसकी सेकंड मेथड पे रिलाय रहना होता है। वो सेकंड मेथड होती है दोस्तों डिस्टिलेशन की। अब डिस्टिलेशन में क्या किया जाता है? तो दोस्तों डिस्टिलेशन में जो फर्मेंटेड मिक्सचर है उसको हीटअप करते हैं और उसके जो कंपोनेंट है, उस मिक्सचर के जो कंपोनेंट है उनको फिजिकली सेपरेट की जाती है, जहाँ पे मेथड जो है वो इवेपोरेशन और कंडेंसेशन को यूज़ किया जाता है। यानी सिंपल लैंग्वेज में कंडेंसेशन और इवेपोरेशन को यूज़ करके उस फर्मेंटेड मिक्सचर में जो भी डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट है उनको हम लोग सेपरेट करते हैं। उसके लिए इनको प्रॉपरली हीटअप किया जाता है। तो इसमें बेसिक आइडिया ये होती है कि उनका बॉइलिंग पॉइंट जो है वो डिफरेंट होना चाहिए, बॉइलिंग पॉइंट जो है वो डिफरेंट होना चाहिए। अब ये जितने भी डिफरेंट है इसको हीटअप करते हैं तो इथेनॉल जो है वो 78 डिग्री पे हीटअप हो जाता है और उसकी वेपर बन जाती है, वेपराइजेशन। फिर उस, फिर उस वेपर को कलेक्ट करके हम लोग उसको कंडेंस करते हैं और उससे प्योर इथेनॉल बनता है।
अब दोस्तों याद रखना, डिस्टिलेशन से जो भी लिकर बनाई जाती है ना, ये बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती है, क्योंकि इसमें इथेनॉल का कंटेंट परसेंट जो है ना बहुत ज़्यादा होता है। स्पेशली फर्मेंटेड ड्रिंकिंग से तो डिस्टिलेशन वाले ड्रिंक बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं। अब इसी प्रोसेस को, ये हो गई हमारी लिकर मैन्युफैक्चरिंग की प्रोसेस जो इंडस्ट्रियल लेवल पे की जाती है। अब दोस्तों हूच कहाँ मैन्युफैक्चर की जाती है? हूच दोस्तों बहुत ही रेडिमेंट्री सेटिंग में, बहुत ही अनहाइजेनिक कंडीशंस में लोकल इक्विपमेंट यूज़ करके ये लोग बनाते हैं। अब हूच का प्रोडक्शन कैसे होता है? तो हूच भी है ना दोस्तों, ये भी डिस्टिलेशन मेथड के थ्रू बनाई जाती है, पर यहाँ डिस्टिलेशन के लिए इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट नहीं होते। तो सिंपली ये लोग क्या यूज़ करते हैं, ये लोग एक बिग वैट यूज़ करते हैं। जैसे कि आप इस इमेज में देख सकते हो, ये यहाँ पे ड्रम को यूज़ करते हैं, उसके ऊपर ये उसको कंडेंसेशन के लिए इस बर्तन में सिंपल पानी भर देते हैं और यहाँ उसको हीटअप कर देते हैं। और जैसा आप देख सकते हो इस ट्यूब से ये जो अल्कोहल है उसको बॉटल में ये लोग कलेक्ट करते हैं, यानी कोई इंडस्ट्रियल सेटअप नहीं है, बहुत ही रेडिमेंट्री सिस्टम्स है और बहुत ही अनहाइजेनिक वे से बनाते हैं। तो इसमें भी डिस्टिलेशन मेथड का यूज़ किया जाता है दोस्तों, इसमें भी डिस्टिलेशन यूज़ करते हैं और जो फर्मेंटेड मटेरियल है उसको हीटअप करते हैं। अब ये लोग जब उसको हीटअप करते हैं तब डिस्टिलेशन के थ्रू वो इथेनॉल वेपर बन जाता है और वेपर को ये कंडेंस करते हैं और कंडेंसेशन के, के लिए ये लोग सिंपल ठंडा पानी यूज़ करते हैं और इस तरह से ये इथेनॉल को बनाते हैं, अल्कोहल को बनाते हैं। और ये ऐसे मल्टीपल राउंड कैरी ऑन किए जाते हैं डिस्टिलेशन प्रोसेस के। तो ये जो लिकर होती है ये स्ट्रॉन्ग लिकर होती है, ये पॉइंट आप याद रखोगे दोस्तों। और हुच की डिमांड इसी के वजह से बढ़ जाती है, लोगों को स्ट्रॉन्ग लिकर चाहिए होती है, ज़्यादा चढ़ने वाली शराब चाहिए होती है करके, और दूसरा सस्ती भी चाहिए होती है। अब ये जो हुच जो है, ये जो शराब जो है, ये जहरीली कैसे क्या बन सकती है? तो इसका जहरीली बनने के पीछे का एक रीज़न दोस्तों ये आता है कि वो जो फर्मेंटेड मिक्सचर होता है ना, <coughs> एक्सक्यूज मी, जो भी वो फर्मेंटेड मिक्सचर होता है ना दोस्तों, उस फर्मेंटेड मिक्सचर में इथेनॉल के अलावा और एक कंपोनेंट होता है और वो होता है दोस्तों मिथेनॉल। ठीक है, अब इसको याद रखोगे, वो जो फर्मेंटेड मिक्सचर जो होता है, जो ईस्ट जब इथेनॉल बना रहा होता है उसी टाइम पे वहाँ पे मिथेनॉल भी बनता है और ये टॉक्सिक सब्सटेंस होता है और इसी को दोस्तों इंडस्ट्रियल अल्कोहल भी बोला जाता है। आप इसको याद रखोगे, ये ह्यूमन बीइंग के लिए टॉक्सिक है। तो फिर नॉर्मल जो फर्मेंटेड बेवरेजेस होते हैं जैसे कि बियर है, वाइन है, क्या इनमें मिथेनॉल नहीं होता? तो दोस्तों उनमें भी मिथेनॉल होता है, पर वो बहुत ही स्मॉल क्वांटिटी में होता है, उसका ज़्यादा बड़ा इम्पैक्ट नहीं होता। <coughs> एक्सक्यूज मी, पर जब फर्मेंटेशन प्रोसेस को आप डिस्टिलेशन मेथड से करते हो ना, तब जो बॉइलिंग पॉइंट वाला डिफरेंस आता है उसके वजह से मिथेनॉल का कॉन्सेंट्रेशन उस बेवरेज में बढ़ जाता है।
मिथेनॉल का कॉन्सेंट्रेशन जो है वो बढ़ जाता है, जिसके वजह से उस लिकर की टॉक्सिसिटी इंक्रीज हो जाती है। यानी वो लिकर तो स्ट्रांग होती है, साथ ही में वो टॉक्सिक भी होती है। अब टॉक्सिक होने के पीछे इसका रीज़न क्या आता है? तो दोस्तों इसका रीज़न है बॉइलिंग पॉइंट का डिफरेंस। जैसा कि आप देखिए यहाँ पे मिथेनॉल जो है, मिथेनॉल का बॉइलिंग पॉइंट जो है वो है 64 डिग्री सेल्सियस, जबकि इथेनॉल का जो बॉइलिंग पॉइंट है दोस्तों वो है 78 डिग्री सेल्सियस। तो जब ये लोग ये सिंपल पॉट में इसको जब हीटअप करते हैं तो यहाँ पे टेम्परेचर मेंटेन करने वाली कोई सिस्टम है ही नहीं। तो जब आप टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो सबसे पहले तो 68 डिग्री टेम्परेचर आएगा, यानी सबसे पहले मिथेनॉल बॉयल होगा और उसी के वेपर पास होके आप उसको कंडेंस करोगे। यानी फर्स्ट राउंड में जो भी वहाँ पे लिकर आएगी वो मिथेनॉल होगी। फिर उसके बाद जाकर टेम्परेचर आपका जब 78 डिग्री पे जाएगा तब जाके कहीं इथेनॉल बॉयल होगा, यानी सेकंड राउंड से आपके पास इथेनॉल का कलेक्शन होगा। और दोस्तों इस सेटअप में और एक इशू ये होता है कि इसका जो टेम्परेचर है ना ये कांस्टेंट रखना होता है। कांस्टेंट क्यों? तो वो टेम्परेचर 78 डिग्री से ज़्यादा नहीं जाना चाहिए। मतलब अगर ये 100 डिग्री हो गया तो वाटर भी बॉयल हो जाएगा, तो फिर उसमें इथेनॉल में वाटर की वेपर भी मिक्स होकर आएगी, यानी डाइल्यूट सोल्यूशन बनेगा। तो उसके वजह से क्या होता है कि जो फर्स्ट राउंड में जो मिथेनॉल आया है उसे डिस्कार्ड करना होता है, फिर बाद में आप सेकंड राउंड में इथेनॉल को कलेक्ट करोगे। ये इंडस्ट्री में स्टैंडर्ड मेंटेन करते हैं क्योंकि उनके पास सॉफिस्टिकेटेड इक्विपमेंट होता है। पर जब ये हूच लोकल लेवल पे बनाई जाती है तब उसमें ये सारी चीज़ों पे ध्यान नहीं दिया जाता, जिसके वजह से हूच में मिथेनॉल का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाता है। और कोई इंसिडेंस देखिए, अगर उसमें वाटर वेपर का भी कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाए तो उसके वजह से वो लिकर जो है वो उतनी स्ट्रांग नहीं बनती। तो फिर ये जो हूच मैन्युफैक्चरर होते हैं ये उसको स्ट्रांग बनाने के लिए क्या करते हैं दोस्तों, तो ये हूच मैन्युफैक्चरर उसे स्ट्रांग बनाने के लिए उसमें बहुत सारे एडल्टरेट डालते हैं, ऐड करते हैं। अब उसको एडल्ट्रेशन करते हैं तो कौन कौन से कौन से एडल्ट्रेट डाले जाते हैं, तो दोस्तों इसमें आप देखोगे ये ऑर्गेनिक वेस्ट डालते हैं, बैटरी एसिड डालते हैं, इंडस्ट्रियल ग्रेड का मिथेनॉल खरीद के डालते हैं, कई बार तो ये लोग पेस्टिसाइड भी डालते हैं। तो अभी यहाँ पे एक ऐसा सिनेरियो समझ लीजिए कि जहाँ पे ये जो मिथेनॉल है प्लस ये एडल्ट्रेट टॉक्सिक वाले, जिसके वजह से पूरी लिकर की टॉक्सिसिटी बढ़ जाती है। अब इसका यूज़ किस लिए किया जाता है, तो यहाँ पे इसका यूज़ इसलिए किया जाता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा टॉक्सिकेटिंग होती है और इसके इफ़ेक्ट जो होते हैं वो होते हैं ब्लैकआउट्स, मेमोरी लॉस, बहुत ज़्यादा नशा, जिसके वजह से लोग इसको कंज्यूम करते हैं। तो जब लोगों की ड्रिंकिंग में एक ऐसी हुच शराब आ जाती है जिसमें मिथेनॉल का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा हो, साथ ही में जो डेंजरस वाले एडल्ट्रेट है उनका भी कॉन्सेंट्रेशन अगर ज़्यादा हो जाए, तो उसके वजह से ये ऐसी ट्रेजेडीज़ होती है जिसमें बहुत सारे लोगों की डेथ हो जाती है। तो I hope कि अभी आपको समझा होगा कि इतने सारे लोगों की वो जहरीली शराब पीने से डेथ क्यों हो जाती है और वो शराब जहरीली क्यों हो जाती है। तो शराब जहरीली होने के पीछे दोस्तों दो मेजर कारण आते हैं। पहला है कॉन्सेंट्रेशन ऑफ मिथेनॉल और दूसरा है यूज़ ऑफ एडल्ट्रेशंस।
अब ये पॉइजनस या टॉक्सिक हो सकते हैं। तो फिर इस पर कोई मेडिसिन नहीं है क्या दोस्तों, इस पर कोई ट्रीटमेंट नहीं है क्या? इस पर ट्रीटमेंट है दोस्तों, और वो ट्रीटमेंट भी बड़ी इंटरेस्टिंग है। अभी जैसे इसके लिए कॉमन मेथड जो है, तो डॉक्टर जो प्रिस्क्रिप्शन दिए जाते हैं, तो पहला प्रिस्क्रिप्शन दिया जाता है दोस्तों फोमेपिजोल का। अब ये बहुत एक्सपेंसिव मेथड होती है, इंडिया में अवेलेबल नहीं होती, तो इंडियन डॉक्टर्स जो है इसके ट्रीटमेंट के लिए मोस्टली ना सेकंड मेथड पे अप्लाई करते हैं, वो है इथेनॉल। हाँ जी, मिथेनॉल पॉइजनिंग के लिए सोल्यूशन है दोस्तों इथेनॉल पॉइजनिंग। तो डॉक्टर्स जनरली क्या करते हैं, one is to one ratio में इथेनॉल और वाटर को पेशेंट को देते हैं। अब आप बोलोगे इथेनॉल तो शराब ही हो गई, लिकर ही हो गई। हाँ जी, तो जब मिथेनॉल पॉइजनिंग होती है तो डॉक्टर उस पर्सन को ज़्यादा इथेनॉल देता है पानी के साथ। उससे ये होता है, वो इथेनॉल जो है उस मिथेनॉल का जो टॉक्सिक बनाने वाली प्रोसेस होती है, मिथेनॉल का जो कन्वर्जन प्रोसेस होता है टॉक्सिक बनाने की, उसे स्लो कर देता है। साथ ही में इथेनॉल उस मिथेनॉल के साथ बाइंड अप करके उसे बॉडी से फ्लश अप करने में हेल्प करता है। अब वो बॉडी से फ्लश अप जो है वो वाया यूरिन भी हो सकता है और वो वाया डायलिसिस भी किया जा सकता है। तो ये इसकी ट्रीटमेंट मेथड होती है। यानी मिथेनॉल पॉइजनिंग में जो जहरीली शराब का जो नशा हो जाता है उसका जो सोल्यूशन है वो है दोस्तों एक्स्ट्रा शराब। तो बहुत बार लोग जो दूसरे दिन पैक लेते हैं रात का नशा उतारने के लिए, तो शायद उन्हें पता नहीं होगा, पर वो इस वे से काम कर जाता है, तो उनको नशा उतरने में हेल्प हो जाती है अगर मिथेनॉल का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ता है तो। तो I hope दोस्तों कि अभी आपको ये टॉपिक समझा होगा और आप इस टॉपिक पर आने वाले क्वेश्चंस जैसे आते हैं उनके बारे में कुछ साइंटिफिक और टेक्निकल इन्फॉर्मेशन लिख पाओगे। जैसे कि सबसे पहला क्वेश्चन जो हम लोगों ने स्टार्टिंग में देखा था उसी को एक बार पढ़ लेते हैं, आप भी पढ़िए। A spurious liquor also known as hooch can be deadly, can be deadly beverage. ठीक है, डेडली बेवरेज हो सकता है। Discuss the reason behind this. अब इसके पीछे का रीजन अगर आपको पूछा जाता है दोस्तों तो आप लिख सकते हो कि इसके पीछे का रीजन है मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस, जो प्रॉपरली इंडस्ट्रियल स्टैंडर्ड के हिसाब से नहीं की जाती है, बहुत ही अनहाइजेनिक और रेडिमेंट्री सिस्टम होती है जिसमें मिथेनॉल का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाता है, प्लस इंटॉक्सिकेंट जो है इंटॉक्सिकेशन को बढ़ाने के लिए भी एडल्ट्रेशन की मेथड अप्लाई की जाती है जिसके वजह से ये पॉइजनस बन जाते हैं। साथ ही highlight the danger of improper production method and adulteration. तो ये टेक्निकल वाला सब्जेक्ट जो है जो दोस्तों आपको आ सकता है, या आपको सोशल इशू भी आ सकते हैं कि इसका ट्रेजेडीज का पब्लिक हेल्थ पर और सेफ्टी ऑफ इंडिया पर क्या इम्पैक्ट होता है। तो आप हो I hope कि आप इसका आंसर भी लिख पाओगे। अभी इसी टॉपिक पर दोस्तों प्रीलिम्स में भी हमें क्वेश्चंस आ सकते हैं। जैसे कि प्रीलिम्स का एक क्वेश्चन ले लेते हैं as a example, what toxic substance is commonly found in spurious liquor leading to severe health issues. अब कौन सा है वो, तो देखिए ऑप्शन क्या क्या है, इथेनॉल है, मीथेन है, एसीटोन है, बेंजीन है। तो इसका आंसर क्या है दोस्तों, इसका आंसर है दोस्तों मिथेनॉल, जिसको इंडस्ट्रियल अल्कोहल भी बोला जाता है।
तो आज के इस लेक्चर में बस इतना ही। I hope you found this video very useful. Thank you.